यह है ट्विस्ट्स की कहानी, कहानी लाइट की और मैटर की, कहानी साइन्स के कुछ बहतरीन खोजों की और उन खोजों से निकले सवालों की, जो हमारे अहंकार को चूर चूर कर देता है, अहंकार कि हम जो देखते हैं और देख कर समझते हैं बस वही सच है, कहानी दीपर रि सन अठारा सो एक, थॉमस यंग नाम के एक साइन्टिस्ट ने एक एकस्परिमेंट किया, उन्होंने मोनो क्रोमाटिक लाइट यानि की एक ही फ्रिक्वेंसी के लाइट को दो स्लिट्स से पार करवाया, उसके पीछे स्क्रीन पर उन्हें एक इंट्रेस्टिंग चीज दिखा, दो स्लिट्स के पीछे लाइट दो जगहों पर न दिखकर बहुत सारे स्ट्रिप्स के तौर पे दिखा, इसे लाइट का इंटर्फेरंस कहा जाता है, ये मानो कुछ ऐसा ही है कि आप पानी के सर्फेस पे दो जगहों पर ओसिलेशन करवा रहे हों और दो वेव्स बन रहा ह वो दो वेव्स एक दूसरे के साथ कुछ इस तरह से इंटराक्ट करता है कि कहीं उनके क्रेस्ट्स और क्रेस्ट्स या ट्रफ्स और ट्रफ्स मिलकर एक बड़ा सा वेव बन रहा होता है और कहीं एक का क्रेस्ट और दूसरे का ट्रफ मिलकर एक दूसरे के असर को कैंसल कर र कम्यूनिटी में लोग थीरे थीरे ये मानने लगे कि लाइट वेव है आगे चलकर सन 1865 में जेम्स क्लार्क मैक्सवल ने इलेक्ट्रो मैगनेटिजम के बेसिक एक्वेशन से थियोरिटिकली ये दिखाया कि ऑसिलेटिंग चार्ज इलेक्रिक फील्ड और मैगनेटिक फील्ड में ऑसिलेशन लाता है जिसमें वेव जैसा प्रापरटीज दिखता है इस वेव को उन्होंने इलेक्ट्रो मैगनेटिक नाम दिया उनके कैलकुलेशन से इस वेव का स्पीड निकल कर आया लगभग 3 लाख किलोमेटर पर सेकेंड पर रुक्ये जरा इसके सिर्फ 3 साल पहले ही सन 1862 में फूको नाम के एक साइंटिस्ट ने अपने रोटेटिंग मिरर वाले एक्सपेरिमेंट से लाइट का स्पीड पता किया था जिसके साथ मैक्सवल का theoretically निकाला गया electromagnetic wave के स्पीड का वैल्यू लगभग मैच कर गया मैक्सवल ने कहा तो फिर लाइट भी एक तरह का electromagnetic wave ही है जो कि आगे चलकर सही ही साबित हुआ इस तरह से यंग के डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट और मैक्सवल के electromagnetic wave के एक्वेशन से ये साबित हो गया कि लाइट एक वेव है कहानी खत्म नह कहानी में ट्विष्ट तो अब आता है 19th century के दूसरे भाग में scientists black body radiation को explain करने के लिए कोई logical जवाब ढूंड रहे थे पर classical physics का कोई भी known theory उसे explain नहीं कर पा रहा था सन 1900 में मैक्स प्लांक ने एक बड़ा ही bold assumption लिया कि electromagnetic radiation एनरजी के packet के तोर पे exist करता है जिसे उन्होंने नाम दिया photon अब जैसे ही photon का concept उन्होंने apply किया वैसे ही black body radiation के experimental data के साथ theoretical data पूरी तरह से match कर गया इस photon के concept पर सवाल तो उठे लेकिन उसके सिर्फ 5 साल के अंदर ही Albert Einstein ने photoelectric effect नाम के बरसों से अंसुल जी एक पहली को photon के ही concept से explain कर दिया बस फिर क्या था photon का concept established हो गया पर अब और भी बड़ा सवाल खड़ा हो गया कि electromagnetic radiation आखिर है क्या क्या ये wave है या फिर energy packet के form में particle अब ये गुत्थी सुलज दी कि उससे पहले ही scientists और भी उल्जन में फस गए Louis Debroy नाम के science के एक student ने ये सोचा कि energy और matter तो एक ही सिक्के के दो पहलू है जो कि Einstein का दिया हुआ special theory of relativity से पहले ही प्रमाणित हो चुका था E equals mc squared energy mass में और mass energy में convert हो सकता है तो फिर wave के तौर पर जिसे हम अब तक सिर्फ energy का form मानते आ रहे थे उसमें अगर particle जैसा behavior हो तो matters में भी wave जैसा behavior होना चाहिए बस यही सोच कर उन्होंने अपने PhD thesis में ये postulate कर दिया कि सारे matter में wave जैसा properties होगा जैसे कि उनमें wavelength और frequency होगा और मज़े की बात ये है कि आगे चलकर सन 1927 में Davidson और जर्मर ने और 1928 में G.P. Thompson ने अपने-अपने experiments में ये दिखाया कि electrons का भी light की ही तरह diffraction होता है diffraction जो की waves में होता है वो electrons जिसे की अब से पहले particle माना जाता रहा है उसमें भी होना Debroy के postulate को establish करता है मतलब इसका यही बना कि चाहे वो electromagnetic wave हो या फिर electron जैसा कोई matter हर किसी में wave properties और particle properties दोनों होता है ये भले ही बड़ा counter intuitive लगता हो पर आगे चलकर quantum mechanics में आप wave function के evolution और wave function के collapse के concept से इसे आसानी से समझ पाएंगे पर वो तो बहुत आगे की बात है वो आप अपने BSC BTEC में जाकर सीखेंगे फिलहाल class 12 के इस chapter में हम खूब details में photoelectric effect, wave nature of matter और devison and germar experiment को समझेंगे उन सारे related videos का link आपको description box और यहाँ पर screen पे मिल जाएगा तो जल्द मिलते हैं तब तक के लिए खुश रहें गटाई